और फिर वो आप वो जुमला लेके जाएंगे लोगों के बीच में, महिलाओं के बीच में जाएंगे कि हमने महिला आरक्षण बिल पास कर दिया। जो ये लाए हैं हम स्वागत करते हैं इसका, लेकिन जिस तरह से लाए हैं हमारा उसमें विरोध है। हम एक मंच पे हैं, जब महागठबंधन का कार्यक्रम होगा, जब इंडिया अलायंस का कार्यक्रम होगा, तो हम एक मंच पे आपको सभी दिखेंगे। तो ये दर्शाता है कि इनकी कथनी और करनी में कितना अंतर है। एक नई सत्ता काबिज करने के लिए जो जो जुमलेबाज लोग बैठे हुए हैं उनको हटाने के लिए लोगों के बीच में जितनी बार हम जाएं, विपक्ष का भारतीय जनता पार्टी के द्वारा फैलाया हुआ चीज़ है, जो उसका प्रयास है कि किसी तरह हमारे अलायंस को कमज़ोर करे। और हमें पूर्ण विश्वास है कि देश आज देख रहा है कि सच क्या है, झूठ क्या है, और इनका पर्दाफाश हो चुका है।
नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं deswanews. बिहार में कांग्रेस और महागठबंधन की सरकार अब आमने सामने आ गई है। बताया जा रहा है कि कांग्रेस पहले से ही महागठबंधन सरकार से दो मंत्री और मांग कर रहे हैं, जिसके बाद अब दोनों सरकार आमने सामने आ चुके हैं। कांग्रेस बिहार के डिप्टी सीएम के कार्यक्रम से पहले अपना कार्यक्रम हर जिले में रख दिया है, जिसके बाद ये कयास लगाए जा रहे हैं कि ये खींचतान और कितनी दूर तक जाएगी। इसी मुद्दे पर अभी हमारे साथ बात करने के लिए जुड़ेंगे आदित्य कुमार पासवान, अध्यक्ष हैं बिहार प्रदेश कांग्रेस सेवा दल यंग ब्रिगेड के। सर, स्वागत है आपका deswanews में।
बहुत धन्यवाद।
सर, क्या कारण है कि आप लोग दो खींचतान देखने को मिल रही है, एक महागठबंधन है और आप कांग्रेस है, तो बताया जा रहा है कि दो मंत्री के और मांग की गई थी जो अभी तक पूरी नहीं हुई है, जिसके बाद ये खींचतान सामने निकल कर आ रही है।
देखिए, किसी भी तरह का खींचतान नहीं है। आप लोगों को डेली स्कूप चाहिए होता है तो उस स्कूप के अंदर कुछ भी आप लोग डेली ब्रेकिंग लगाते हैं। अब कांग्रेस पार्टी का अपना कार्यक्रम है, हम अपने कार्यक्रमों को आगे लेके चल रहे हैं, पूरे प्रदेश में कार्यक्रम कर रहे हैं। उसी तरह से राष्ट्रीय जनता दल भी अपना कार्यक्रम कर रही है, जनता दल यूनाइटेड भी अपना काम कर रही है। तो इसमें कहीं इसको इस तरह से देखने का कोई मतलब ही नहीं है। मतलब आपको टीआरपी चाहिए, स्कूप चाहिए, तो आप इसको बनी बना करके अपने हिसाब से आप लोग पेश करते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। हम एक मंच पर हैं। जब महागठबंधन का कार्यक्रम होगा, जब इंडिया अलायंस का कार्यक्रम होगा, तो हम एक मंच पर आपको सभी दिखेंगे और सभी उस मंच को साझा करेंगे। जहाँ तक पार्टी की अपनी बात है, तो हम अपनी पार्टी का कार्यक्रम अपने तरीके से कर रहे हैं, वो अपनी पार्टी का कार्यक्रम अपने तरीके से करेंगे। तो इसको इस और इस तरह से बिल्कुल भी देखने का ज़रूरत नहीं है। हम इंटैक्ट हैं बिल्कुल। और जहाँ तक मंत्री पद का सवाल है, वो जब भी उसका एक्सटेंशन होगा तो जो हमारा हक है वो डेफिनेटली मिलेगा, उसके लिए कोई लड़ाई नहीं है। ऑलरेडी वो बात हो चुकी है, हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी की बात हम माननीय मुख्यमंत्री बिहार से nitish kumar से ऑलरेडी हो चुकी है, इसलिए उसमें कहीं से कोई शक शुबा कन्फ्यूजन कहीं से ना है, ना आप लोग लाएं इसको।
लेकिन आ, सर, कयास तो ये भी लगाए जा रहे हैं ना, क्योंकि बिहार के डिप्टी सीएम का हर जिले में कार्यक्रम रखा गया, उसे ठीक दो दिन पहले आपका उन जिलों का कार्यक्रम खत्म हो रहा है। अगर बिहार में एक साथ सरकार बनाए हुए हैं, आप उस गठबंधन में शामिल है, तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है कि डिप्टी सीएम के कार्यक्रम से पहले आपका कार्यक्रम उस जिले का खत्म हो रहा है?
नहीं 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 नहीं, देखिए ये तो और मजबूती मिलेगी ना, इस तरह से करने से तो और कार्यक्रमों को मजबूती मिलेगी कि वो भी आ रहे हैं सेम मैसेज के लिए, इसके साथ हम भी जा रहे हैं उसी सेम मैसेज के साथ।
अपने गठबंधन को एक करने के लिए बिहार में और पूरे देश में एक नई सत्ता काबिज करने के लिए जो जो जुमलेबाज लोग बैठे हुए हैं उनको हटाने के लिए लोगों के बीच में जितनी बार हम जाएं, जितनी बड़ी संख्या में जाएं, जितने तरीके से आएँ, जो वो अच्छी बात है, तो उसके लिए कोई बात नहीं है। प्लस क्या है, उनके पार्टी का अपना कैडर अलग है, हमारा कैडर अलग है, हम अपना कार्यक्रम अपने हिसाब से करते हैं। वो एक हो सकता है कि कोइंसिडेंस हो कि आगे पीछे अभी हो गया हो, लेकिन सारे जिलों में ऐसा नहीं है। तो इसको बिल्कुल भी आप इस तरह से ना देखेंगे। मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये देखने की आवश्यकता है ही नहीं। हम बिल्कुल एक प्लेटफॉर्म पे हैं और उस हिसाब से चल रहे हैं। ये आप लोगों को स्कूप चाहिए होता है तो आप बना बना के अपने तरीके से पेश करते रहें।
अच्छा आ, सर एक सवाल और रहेगा।
जी,
बताया जा रहा है कि nitish kumar जी जो है वो पलटी मार सकते हैं, क्योंकि उनका जो अब इंडिया से जो दिल है वो अब लग नहीं रहा है एनडीए के, और उनका दिल फिर से जा रहा है।
फिर वही बात, कौन बोला आपको ये? ये तो इसका जवाब तो फिर माननीय मुख्यमंत्री जी देंगे। आप लोगों को
नहीं, क्या लग रहा है सर, क्योंकि पार्टी में आप भी शामिल हैं, तो आपको क्या लग रहा है?
कुछ भी नहीं लग रहा है, ये ये कुछ भी बात नहीं, ये सब विपक्ष का भारतीय जनता पार्टी के द्वारा फैलाया हुआ चीज़ है, जो उसका प्रयास है कि किसी तरह हमारे अलायंस को कमज़ोर करे, किसी तरह से जो जो बेचैनी उनके अंदर हुई है, जो हमारा अट्ठाईस दलों का गठबंधन हुआ है और मजबूत गठबंधन हुआ है, उसके उससे उनके अंदर काफ़ी बेचैनी है और उसी बेचैनी के तहत वो चाहते हैं किसी भी तरह से हमारे गठबंधन को डेंट लगा सके और उसी क्रम में उनका प्रयास रहता है कि वो कन्फ्यूजन पैदा करें और लोगों के बीच में भी कन्फ्यूजन पैदा करें, ताकि वो विश्वसनीयता जो हमारी बिहार में माननीय मुख्यमंत्री श्री nitish kumar की तरफ है, महागठबंधन की तरफ है, इंडिया अलायंस की तरफ है, उसमें लोगों के लोगों का कन्फ्यूजन हो।
महिला आरक्षण बिल सर अभी दोनों सदनों में पास करा लिया गया। बीजेपी हमेशा से कहती हुई आ रही है कि महिलाओं को आरक्षण देगी, महिलाओं को सशक्तिकरण की बात करती है, आगे बढ़ाने की बात करती है, तो क्या लग रहा है 2024 चुनाव से पहले अगर ये बिल पास कराया गया तो कहीं ना कहीं बीजेपी ने एक लंबा छक्का जड़ दिया है?
नहीं, देखिए, इसमें स्टेप्स में चल सकते हैं हम लोग कि जब नीति की बात होती है, ठीक है, नीति तो हमने मसौदा कांग्रेस पार्टी ने तैयार किया था 1989 में, जब राजीव जी इसको लेके आए थे महिला आरक्षण बिल को, तो यही यही भाजपा वालों ने उनका विरोध किया था। अटल बिहारी वाजपेयी जी उसमें मुखर रूप से थे, लाल कृष्ण आडवाणी जी उसमें मुखर रूप से थे, जो उन्होंने जिन्होंने महिला आरक्षण बिल का विरोध किया। लेकिन हमारी प्रतिबद्धता थी महिलाओं की तरफ, महिला सशक्तिकरण की तरफ, तो हमने इस आरक्षण महिला आरक्षण बिल को तैयार किया, लेकिन कुछ रीजनों के कारण नहीं पेश हो पाया। अभी भी जो ये लाए हैं हम स्वागत करते हैं इसका, लेकिन जिस तरह से लाए हैं हमारा उसमें विरोध है इनकी, क्योंकि इनकी नीयत साफ नहीं है। नौ वर्षों से, पिछले नौ वर्षों, साढ़े नौ वर्षों से ये सत्ताएं बने हुए हैं। अगर इनकी नीयत साफ होती तो आप पहले इसकी जनगणना कराते, जो समय की मांग है, जनगणना करा करके परिसीमन करते, तो महिला आरक्षण भी आज लागू हो गया होता, लेकिन वो हो नहीं रहा है। अब आप 2026 में बोल रहे हैं, 2026 में क्या होगा नहीं होगा वो कौन जानता है। आप आज की बात करें ना, और फिर वो आप वो जुमला लेके जाएंगे लोगों के बीच में, महिलाओं के बीच में जाएंगे कि हमने महिला आरक्षण बिल पास कर दिया और ये पास ये हो जाएगा, 2026 में लागू होगा, तो वो बिल्कुल गलत है। जब उसका लाभ 2026 में क्या होगा नहीं होगा, 2026 के बाद 2026 में करेंगे। आज की बात अगर करेंगे तो ये एक जुमला है। और जहाँ तक महिला सशक्तिकरण की बात भारतीय जनता पार्टी करती है, महिलाओं को न्याय देने की बात करती है, तो भारतीय जनता पार्टी के मित्र हमारे जवाब दें कि जो गुजरात में जो बिल्किस बानो केस हुआ था, उसमें जो उनके जो रेपिस्ट लोग थे, 11-12 रेपिस्टों को छोड़ दिया गया, ये करके बलात्कारियों को छोड़ दिया गया कि उनके संस्कार अच्छे थे और वो संस्कारी थे। आज अगर भारतीय जनता पार्टी गंभीर रहती महिला सशक्तिकरण और महिलाओं के प्रति, तो हमारी जो खिलाड़ी बहनें हैं जिनका यौन शोषण किया गया उनके एक सांसद के द्वारा, उस सांसद को सज़ा मिलती, उस सांसद सलाखों के पीछे रहता। हमारी बेटियां महीनों से आज धरने पे बैठी हुई हैं, क्या मिला उनको? कुछ नहीं मिला। तो ये चीज़, ये सब चीज़ें हैं। और ताज़ा उदाहरण देखिएगा आप, तो मणिपुर की घटना देखिए, जो ताज़ा उदाहरण है, किस तरह से भारतीय जनता पार्टी की सरकार उस राज्य में है और निर्वस्त्र करके वहाँ पे हमारे बेटियों बहनों को घुमाया गया, गैंग रेप किया गया। तो ये दर्शाता है कि इनकी कथनी और करनी में कितना अंतर है। और जब, जब नीयत की बात आती है, सशक्तिकरण की बात आती है, महिला आरक्षण की बात आती है, तो पहले भी आप बिना सोचे समझे हुई नीति को आपने लागू किया है देश पे। जैसे आप जीएसटी देखिए, रात 12 बजे आपने लागू कर दिया, लॉकडाउन को देखिए अचानक से आपने लागू कर दिया। तो इस तरह की चीज़ें ये करते रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे, लेकिन उसका श्रेय लेंगे, उल्टा वो कहें कि हमने देश की भलाई के लिए किया, जो कि बिल्कुल गलत है। हम यहाँ बैठे हुए हैं, विपक्ष देश का बैठा हुआ है कि देश को सच्चाई के रास्ते पर ले जाएं, और हमें पूर्ण विश्वास है कि देश आज देख रहा है कि सच क्या है, झूठ क्या है, और इनका पर्दाफाश हो चुका है अब।
जी हाँ, तो आप तमाम मुद्दों पर आदित्य पासवान जी को सुन रहे थे कि इस तरीके से ये कह रहे हैं कि बीजेपी ने महिला आरक्षण बिल तो लाया, उसका स्वागत करते हैं, लेकिन महिला आरक्षण बिल लाने से नहीं होगा, इसे जल्द से जल्द लागू भी करना होगा। और जहां तक बीजेपी बात करती है अगर महिला सशक्तिकरण की, तो देश ने देख रखा है कि महिला सशक्तिकरण किस तरीके से बीजेपी देश में की थी, चाहे वो मणिपुर हो या दिल्ली में जो निर्भया कांड हुआ था और या जो दिल्ली में जो पहलवान अपने मांगों को लेकर धरने पर बैठे हुए थे और बीजेपी किस तरीके से महिला सशक्तिकरण कर रही थी, वो पूरे देश ने देखा है। तो फिलहाल deswanews में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा deswanews में। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाज़त। धन्यवाद।